तो स्टूडिन्स जिसका हमको था इंतिजार वो घड़ी आने ही वाली है कुछ ही दिनों के अंदर अंदर जिहां स्टूडिन्स आप सभी को पता है महाराश्ट्र स्टेट बोर्ड SSC 10 स्टेंडर का रिजल्ट आने वाले इस पर्टिकुलर वीक में ही लगने वाला है मतलब कि स्टूडिन्स लगभग लगभग एक टेंटिटीव डेट जिहां स्टूडिन्स एक टेंटिटीव डेट हमको हमारे महाराश्टर के जो एजूकेशन मिनिस्टर है उन्होंने कल ही दिया अभी सबसे पहले students एक ही चीज में बोलना चाओंगा मुझे आज भी याद है students हम November, December, January, February, March ये 5-6 महने हमने कितनी लगातार महनत की थी हर एक दिन भाईया भी live stream ले रहे थे उस live stream में आप भी आ रहे थे पढ़ाई कर रहे थे बहुत सरे वीडियो मैंने बनाये थे important questions क्या मैं वही चीजे आप सभी से निवेदन करूंगा students बस दो सेकेंड लगेगा students मैं डेट तो आप सभी को बताने वाला कब लगने वाला है बट यार प्लीज भीया को बहुत अच्छा लगेगा नीचे आपके best of five ध्यान से सुनना आपका नाम लिखना है और आपके best of five में कौ कमेंड करेंगे जिससे की मुझे समझ मैं कि कौन सा best of five में subject आपका नहीं आने वाला है at the same way ध्यान से सुनना आज रात को जिहां students आज रात को भईया लाइव आने वाले है तो उसकी भी link मेंने description में दिया है जहाँ पेपर आपके कैसे checking किये गए है at the same way grace marks आपको मिलने वा है each and everything में आपको बताने वाला हूँ तो नीचे मेंन लिंक description में दे दी है आज के live stream में आ जाना है अभी रही बात students आपके tentative dates की तो जिहां students महारास्ट्र स्टेट बोर्ड के education minister ने कल ही press conference में बोला है सभी news reporter से चर्चा में की 10th standard का महारास्ट्र स्टेट बोर्ड का result 27th में जिहां students 27th में को आने के दुरूड मतलब की 95% chances है अभी students आयर सी बात है tentative dates है permanent dates नहीं है जैसे ही कोई भी और official updates आ जाएगी तो अपने channel से आपको बता दूँगा मैं तो नीचे subscribe करके रखना है और आज रात के live stream में आ जाना है बहुत सारे बाते करेंगे और कुछ यादो को भी त्याजा करेंगे तो आज आना है आज रात को live stream को और आपके paper checking किस प्रकार से हुए best of five का criteria क्या है each and everything भी मैं explain करूँगा तो 27th May is the date that has been given by our education minister which are one of the tentative dates tentative dates है बढ़ हाँ जैसे ही कोई official update आएगी तो बता दूँगा मलता सुड़ेज अगले वीडियो में मिलते है आज रात को live stream में तब तक मचातरो फोड़तरो भाई everyone love you all तब तक के लिए पीस आट